Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है, चाहे वो प्रीलिम्स के लिए हो या मेंस के लिए, उसको डिटेल में कवर करते हैं। नाउ बिना टाइम वेस्ट करें स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। तो सबसे पहले क्या है, कौन सी न्यूज़ है, उत्तराखंड के सीएम ने रिज़ाइन कर दिया है। ऐसा क्यों होता है कि कोई सीएम रिज़ाइन करे? देखिए उत्तराखंड की अगर मैं बात करूं, एक एनडी तिवारी जो सीएम रहे हैं, रहे थे हमारे पहले फॉर्मर उत्तराखंड जो राज्य में, तो उनने अपना टर्म कंप्लीट किया, बट उसके अलावा कोई भी उत्तराखंड में जो अभी तक सीएम बने हैं उन्होंने अपना कंप्लीट टर्म नहीं किया है। इसके पीछे ये रीज़न है। तो उन्होंने सबसे पहले तो ये चीज़ याद रखो, रेजिग्नेशन किसको देते हैं? कोई भी अगर चीफ मिनिस्टर है, रेजिग्नेशन, रेजिग्नेशन अपना किसको देता है? वहाँ के गवर्नर को। यहाँ के गवर्नर कौन है? बेबी रानी मौर्य, ठीक है। और अभी क्या हुआ है, छत्तीसगढ़ से रमन सिंह को और राज्यसभा के मेंबर दुष्यंत गौतम को यहाँ पर बीजेपी नेशनल लीडरशिप के फॉर्म में देहरादून में भेजा है, जो कि उत्तराखंड की कैपिटल है। और यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि अगला सीएम कौन बनेगा बीजेपी से, राइट। और इन सीएम ने क्यों रिज़ाइन किया? क्योंकि सबसे पहले तो एक तो करप्शन के चार्जेस इनमें हैं, दूसरा अगर बात करें पार्टी के अंदर ही, पार्टी के अंदर ही क्या है, डिस्प्यूट बना हुआ है, इंटर मिनिस्ट्रियल डिस्प्यूट से है, तो इसके बेसिस पर इन्होंने जो है रिज़ाइन किया। इन्होंने प्रॉपर फंक्शनिंग एडमिनिस्ट्रेशन नहीं किया। सेकंड न्यूज़ आती है, over 72% rise in UAPA cases registered in 2019। अब यूएपीए कल भी हमने पढ़ा था, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट 2019, 2015 के बेसिस पे 72% केसेस नए रजिस्टर्ड हुए हैं। ऐसी किसकी रिपोर्ट आई है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के लिए। कल भी हमने पढ़ा था यूएपीए, लगातार दो तीन दिन से पढ़ते आए हैं, नोट्स में मैंने इंक्लूड कर दिया है। बाकी unlawful activities and prevention act में ये आपको बताना है कि किस वर्ष कौन सा ऐसा सुधार था जिसमें किसी एक इंडिविजुअल को टेररिस्ट जो है घोषित किया जा सकता है, राइट। उसके बाद जो नेक्स्ट न्यूज़ है ये तो हमने पढ़ ली है कि पार्टी के अंदर ही डिस्प्यूट बन गया, पार्टी के एमएलए एक दूसरे से जो है एक जैसे बोलते हैं कि प्रॉपर फंक्शनिंग, प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन नहीं हो रहा, वहाँ पर ये बात की गई, राइट। नाउ मेंस के लिए ये है कि अपने टूरिज़्म को किस तरह से बढ़ाएं। टूरिज़्म एक uh, किसी भी स्टेट का uh, जो इकोनॉमी है उसको बढ़ाती है। तो वैसे ही न्यू दिल्ली ने भी अभी टूरिज़्म को प्रमोट करने के लिए दो स्कीम चलाई हैं, दिल्ली हेरिटेज प्रमोशन और दिल्ली टूरिज़्म सर्किट, ओके, ताकि टूरिज़्म बूस्ट हो, सरकार को भी पैसा मिले ताकि और ज़्यादा स्पेंड वो कर सके। उसके बाद नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है defection from TMC mar poll landscape, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि 88 year old four time Trinamool Congress MLA Singur से, ठीक है, कहाँ से? सिंगूर से अब यहाँ पर हमें ये देखने को मिलता है कि जनरली टीएमसी की ये वेस्ट बंगाल में टीएमसी की ये लीडर रही हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, जब ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मैं यहाँ पर कहूँगा एंटी डिफेक्शन के यहाँ पर चार्जेस नहीं लगेंगे, ठीक है। ऐसा क्यों? ओवरऑल ये न्यूज़ क्या है कि टीएमसी की तृणमूल जो कांग्रेस है उसकी चार लीडर है मान के चलो, और ये अपने इन्होंने बोला कि हमें इलेक्शन हो रहे हैं वेस्ट बंगाल में तो मैं इलेक्शन लड़ेंगे। अब क्या हुआ, टीएमसी ने इन्होंने पार्टी टिकट ही नहीं दिया, ठीक है। क्या नहीं दिया? Party ticket, sorry for the pause, TMC ने इन्होंने पार्टी टिकट नहीं दिया। अब इसके बेसिस पे क्या होगा, इन्होंने किस किसको ज्वाइन कर लिया, बीजेपी को। अब जनरली किसी एक पार्टी से आप दूसरी पार्टी कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, एक होता है टेंथ शेड्यूल। टेंथ शेड्यूल होता है एंटी डिफेक्शन लॉ, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि अगर आप एक बार इलेक्शन देखो, बहुत सारे लोग कहेंगे कि इन्होंने पार्टी चेंज की है तो इनका डिफेक्शन होना चाहिए, इनको पार्टी से निकाल देना चाहिए। तो इसके पीछे रीज़न क्या है कि आप ये देखिए कि अगर ये जो टीएमसी के पहले जो कैंडिडेट थे अगर वो जीत जाते, उसके बाद पार्टी चेंज करते, तब इनमें एंटी डिफेक्शन का कानून लगता, यानी कि इनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता था। बट अभी तो इलेक्शन होने बाकी है, उससे पहले आप पार्टी चेंज कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि वहाँ से आपको टिकट नहीं मिल रहा तो आपको जहाँ से टिकट मिलेगा आप वहाँ से जो है टिकट लेंगे, राइट। तो कोई बोलेगा टेंथ शेड्यूल क्या इसमें अप्लाई होगा, मैं कहूँगा नहीं, क्योंकि इलेक्शन से पहले ही ये चीज़ें हुई हैं, यानी कि इलेक्शन अनाउंस होने वाले हैं, इलेक्शन वोटिंग होने से पहले आप क्या कर सकते हैं, अपनी पार्टी चेंज कर सकते हैं। जैसे टीएमसी है तो कांग्रेस बीजेपी को ज्वाइन कर सकते हैं। बट सपोज मान के चलो इलेक्शन हो जाता है, टीएमसी से आप जीत जाते हो, फिर उसके बाद बीजेपी ज्वाइन करते हो, तब आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे as a member of legislative assembly और एमपी, ठीक है। हरियाणा में मैंने बताया था आपको नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हुआ है, कांग्रेस जो अपोजिशन है उन्होंने पास किया था। अब कांग्रेस ने इशू किया एक विप। विप का मतलब क्या होता है, particular political parties whip issue करती हैं। विप का मतलब ये होता है कि जैसे होता है ना चाबुक चलाते हैं हम कि अब जो घोड़ा है हमारे बेसिस पर चलेगा, वैसे ही विप होती है, पार्टी विप। यानी कि इस पर क्या होता है, जितने भी कांग्रेस के लोग हैं, अब कांग्रेस ने विप चालू किया तो कांग्रेस के जितने भी लोग होंगे वो क्या करेंगे, जो कांग्रेस की पॉलिटिकल पार्टी ने बोला है उसी के बेसिस पर काम करेंगे या उसी के बेसिस पर वोटिंग करेंगे, ठीक है। तो उसे कहते हैं विप, ताकि बहुत सारे जो कांग्रेस के लोग होते हैं या कोई भी पार्टी के, वो एबसेंट भी रहते हैं कभी-कभी नो कॉन्फिडेंस मोशन के दौरान। अभी क्या करना है फिर हरियाणा में सरकार को अपनी मेजोरिटी प्रूव करनी है, ठीक है, नो कॉन्फिडेंस मोशन, राइट। और अगर सेंट्रल लेवल के बारे में बात करूँ तो जो आ, ये है नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो लोकसभा में ही पास होता है, ठीक है।
Now next जो आर्टिकल है वो एडिटोरियल से डिस्कस है। यहाँ पर फायर सेफ्टी ऑफ इंडिया, तो अभी हाल में ही इंडियन रेलवे में जो है फ्लोर्स में आग लगी थी कोलकाता में। बात यही की जाती है कि हमारी जो आफ्टरमैथ सजेशन क्या है कि आग लगने के बाद हमें क्या करना चाहिए या उससे पहले क्या करना चाहिए, ये सब चीज़ें अभी थोड़ी सी लैक हैं, यहाँ पर ये बोला जा रहा है। हालांकि जो बुकिंग सिस्टम है रेलवे में, कंप्यूटराइज बुकिंग सिस्टम है, वो पैरालाइज्ड है पूरा ही तरह, अच्छे से बुकिंग होती नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं इंडियन रेलवे में। उसके दूसरा मुद्दा है फायर सेफ्टी का, आग लगने से बहुत लोगों की जान भी गई, ठीक है। अभी हुआ क्या फिर, क्या यहाँ पर ये बोला जा रहा है using the Kolkata railway building as a test case, क्या centre should report on whether it met the fire safety norms. Centre को ये चेक करना चाहिए या रिपोर्ट देनी चाहिए कि क्या इसने नेशनल बिल्डिंग कोड्स के बेसिस पर बनाया था। हर जगह एक प्रॉपर स्टैंडर्ड होना चाहिए कि आप पर्टिकुलर सेफ्टी रूल्स आप फॉलो करेंगे। ऐसा सिर्फ एक केस नहीं है, महाराष्ट्र में चाहे आईसीयू में आग लगी हो, ठीक है, या फायर क्रैकर वाली जगह पर आग लगी हो, या इंडियन रेलवे, मुद्दा सेम है, UPSC मेंस का क्वेश्चन सेम यहाँ पर आएगा, राइट। अभी यहाँ पर एनसीआरबी का भी डाटा आता है, वो भी कहता है कि 2019 में बहुत सारे केसेस हुए हैं फायर सेफ्टी के रिगार्डिंग। एट द एंड यहाँ पर यही बोला गया है कि safety favours only those who are prepared. आगे भी डाटा आने वाला है, यहाँ पर भी डाटा है एनसीआरबी का, तो इसको डिस्कस कर लेते हैं। न्यूज़ है NCRB, national crime record bureau, headquarter है नई दिल्ली में, 1986 में बना था, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। Function as a crime and criminals to assist the investigator in linking crime to perpetrators. It was set up based on the recommendation of National Police Commission. NCRB brings out the annual comprehensive statistics. जैसा मैंने बोला क्राइम जितना भी हो रहा है ऑल ओवर इंडिया में, दिल्ली में पर्टिकुलर भी निकालती है। Being published since 1953, the report serve as crucial tool in understanding law and order situation across the country. Law and order की जो सिचुएशन है वो एनसीआरबी बहुत ज़्यादा मदद करती है समझने में। Now next जो आर्टिकल है वो है जुडिशियल पैटार्की से रिलेटेड, यानी कि अभी चाहे आप चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया क्यों ना हो या दूसरे जज क्यों ना हो, आपका पैटार्कियल माइंडसेट आपके जजमेंट से देखने को मिलता है। तो ऐसा पूरा आर्टिकल यहाँ पर बताया है कि पैटार्कियल माइंडसेट को हमें हटाने की ज़रूरत है, उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। नाउ यहाँ पर क्या होता है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो 2019 का डाटा देखता है कि बत्तीस हज़ार rapes were reported in 2019, 88 indicates of rape a day, every hour 39 instances होते हैं क्राइम के अगेंस्ट द वीमेन। ओके, तो ये पहला डाटा हो गया। 4 lakh cases of crimes against women were reported in 2019, मतलब 2019 में 4 लाख केसेस हैं, बहुत बड़ा नंबर होता है। ऊपर से chief justice of India Sharad A Bobde ji, उन्होंने ये बोला कि एक पर्सन में रेप का एक्यूजिशन था, कि रेप एक्यूज्ड था वो, ठीक है। अब उन्होंने विक्टिम से क्या पूछा, लॉयर के विक्टिम से, विवाह कर लीजिए, मतलब एक मैरिज प्रपोजल यहाँ पर दे दिया गया, ठीक है। तो इससे डायरेक्टली यहाँ पर क्या देखने को मिलता है कि यहाँ पर एज ए महिला का जो अधिकार है उसको पूरी तरह वॉयलेट किया जा रहा है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के जज के पास पावर रहती है सेक्शन 165 इंडियन एविडेंसेस एक्ट की, आपने जो बोला है उसको आप सुधार कर सकते हो, जो भी जजमेंट है। सुधार करने पे भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने यही बोला कि मैं सिर्फ यहाँ पर पूछ रहा था, यहाँ पर डिसीजन नहीं सुना रहा था, ठीक है। बट इस तरह के जो स्टेटमेंट होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा, तो worrisome issue is that legally speaking rape is not even a compoundable offence and parties are not allowed to enter into compromise. ये देखिए, रेप, सेक्सुअल असॉल्ट एक कंपाउंडेबल ऑफेंस है ही नहीं। कंपाउंडेबल ऑफेंस का मतलब क्या होता है, सपोज मान के चलो किसी एक्स पर्सन ने चोरी की, अब वो अगले बंदे को पता चल गया कि उसने चोरी की, उसको ले गया वो पुलिस स्टेशन, तो चोरी एक कंपाउंडेबल ऑफेंस है। कंपाउंडेबल ऑफेंस मतलब आपके मन में लगा कि हाँ यार चलो माफ़ कर देना चाहिए इस बंदे को, अगली बार से सुधर जाएगा, तो वो कंपाउंडेबल ऑफेंस जो होते हैं वो होते हैं, ठीक है। बट अगर सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है तो वो कंपाउंडेबल ऑफेंस में गिने नहीं जाते हैं। जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला कि मैरिज एक ऑप्शन है, तो वो कंपाउंडेबल, कॉम्प्रोमाइज़ तो होना ही नहीं चाहिए, राइट। तो इससे क्या है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की पैट्रियार्कल जो माइंडसेट है वो देखने को मिलता है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने ये भी बोला था कि अगर कोई हस्बैंड वाइफ हैं तो क्या उनके ब्रूटली अगर सेक्सुअल असॉल्ट किया जा रहा है तो वो रेप कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। 2013 में जस्टिस जे एस वर्मा की कमेटी आती है, यहाँ पर ये बोला जाता है rape remains rape irrespective of the relationship, चाहे कोई भी रिलेशनशिप हो दोनों के बीच में। तो जस्टिस जे एस वर्मा की कमेटी ने यहाँ पर क्लैरिफाई भी किया था। ओके, तो अभी यहाँ पर पैट्रियार्कल जो एटीट्यूड है हमारे जजेस का, उसके रिगार्डिंग बहुत सारे एग्जाम्पल यहाँ पर दिए गए हैं। तो एट द एंड आपको UPSC मेंस में तो यही देखना है कि जो पैट्रियार्कल एटीट्यूड है जजेस का शुड बी रिमूव्ड, राइट, हटना चाहिए या इम्प्रूव होना चाहिए, ठीक है। देखिए एक और है यहाँ पर term, an offence under section 498 is non bailable and non compoundable. Direct prelims में ये पूछा जा सकता है अगर कोई ऑफेंस धारा चार सौ अट्ठानबे ए के अंतर्गत किया गया तो उस पर ना ही बेल मिलेगी ना ही कॉम्प्रोमाइज़ होगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और कॉग्निजेबल भी नहीं होता, जनरली कॉग्निजेबल होने के लिए क्या होता है कि पुलिस को अरेस्ट वारंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर नंबर ऑफ एग्जाम्पल दिए हैं जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऐसे जजमेंट दिए हैं, हाई कोर्ट ने अपने ऐसे जजमेंट दिए हैं जहाँ पर पैट्रियार्कल माइंडसेट देखने को मिलता है। ओके, नाउ नेक्स्ट जो आर्टिकल है एग्रीकल्चर रिफॉर्म से रिलेटेड है कि किस तरह से स्मॉल होल्डर्स हैं, स्मॉल फार्मर्स हैं, उनकी खेती बहुत कम होती है और उसको अगल बगल मंडीज देखने को नहीं मिलती है, तो उसको लॉस होता है, उसको मार्केट का नॉलेज नहीं है, इनपुट नहीं है, टाइम पे उसको पैसा नहीं मिल रहा, जिससे कि आगे वो क्या कर सके, अपना एग्रीकल्चर की चीज़ें, अपनी फार्म एक्टिविटीज़ वो कर सके, राइट। उसके बाद यहाँ पर अभी सरकार भी लगी हुई है कि किसानों को agriculture inputs, cost of production, farmer participation के बारे में पता चले, और इसके रिगार्डिंग एक जो है रिपोर्ट भी आई है। अब ये जो रिपोर्ट है वो आप डाल सकते हैं अपने मेंस आंसर राइटिंग में। World Bank titled enabling the business of agriculture 2019, ठीक है। अब वर्ल्ड बैंक एक रिपोर्ट निकालता है ई बी ए 2019। अब सबसे पहले तो प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन ये याद रखना, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कौन सी है, enabling the business of agriculture, मतलब ई बी ए, राइट। अब ये क्या करती है, ई बी ए आठ चीज़ों को कैलकुलेट करती है और 101 देशों को यहाँ पर मॉनिटर किया जाता है। 101 कंट्रीज़ को इन आठ इंडिकेटर के बेसिस पर कि बीज मिल रहे हैं या नहीं, फर्टिलाइज़र रजिस्टर हो रहा है या नहीं, सिक्योरिंग वाटर, मशीनरी है, सस्टेनेबल लाइव स्टॉक है, तो इसके बेसिस पर, इस रिपोर्ट के बेसिस पर डायरेक्टली आप भारत के एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स के बारे में बता सकते हैं। 101 देशों में से भारत की रैंक 49 है, मतलब बहुत ज़्यादा वर्स्ट है। साउथ अफ्रीका के बाद हमारी भारत ही आती है। इंडिया बहुत ज़्यादा पीछे है चाइना से, ब्राज़ील से, रशिया फेडरेशन से, ठीक है। हमारे जो फर्टिलाइज़र हैं वो नहीं मिल पाते, मशीनरी टाइम पर नहीं मिल पाती, ये सब हमारे रीज़न है। हमें इसका सॉल्यूशन क्या है कि यार सस्टेनेबल फार्मिंग के साथ साथ हमें जो कृषि के एग्रीकल्चर के अलाइड सेक्टर हैं उस पर ध्यान देना पड़ेगा, सीड सप्लाई पर ध्यान देना पड़ेगा। हालांकि भारत का स्ट्रॉन्ग है सीड सप्लाई में। A robust seed supply system is required for improving the yield and adopting new crop varieties. तो सीड सप्लाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। उसके बाद एक और सॉल्यूशन क्या है, एक रेगुलेटरी सिस्टम होना चाहिए कि सिंचाई हो रही तो उसका प्रॉपर मैनेजमेंट देखना उसको चाहिए, right. EBA project result reveal that compared to its close competitor, the strength of India's agriculture regulatory environment is weak. जो एग्रीकल्चर रेगुलेटरी इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा वीक है, उस पर काम करने की बहुत ज़्यादा भारत को अभी ज़रूरत है। क्वाड, क्वाड की मीटिंग हो सकती है वर्चुअल मीटिंग बारह मार्च को, ठीक है। पाँच मार्च को इंडिया मीडिया ने भी देखा कि ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर ने रिपोर्ट किया है कि मे बी मिनिस्ट्रियल मीटिंग होगी। क्वाड चार कंट्रीज़ का ग्रुप है, तो जो हमारे नोट्स में यहाँ पर वही चीज़ें हैं। अभी हाल में क्या हुआ भारत में, जैसे लद्दाख में, लद्दाख में डिस्प्यूट चल रहा है चाइना और इंडिया का, तो अभी क्वाड अच्छा चीज़ है जहाँ पर हम इस मुद्दे को उठा सकते हैं क्वाड में। और क्वाड बना ही इसलिए है ताकि चाइना को यहाँ पर कंटेन किया जाए। और क्वाड के बारे में हम डिटेल में कुछ छः दिन से लगातार कर रहे हैं, वो नोट्स में मैंने इंक्लूड आपको कर दूंगा। क्वाड का अगर कोई बोलेगा कि आइडिया कौन लाया था, तो आपको ये याद रखना है जापान के जो पीएम हैं शिंजो एबे, जो हालांकि अभी तो उनको थोड़े से बीमार हैं इसलिए उन्होंने प्राइम मिनिस्टर का पद छोड़ा अभी, ठीक है, बट उससे पहले जो क्वाड जो है उनका ही वो आइडिया था, ठीक है।
फिर उसके बाद एक और सोचने वाली बात एडिटोरियल ये आता है कि यार चीफ होना कितना ज़रूरी है। यानी कि सपोज मान के चलो आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप कितना भी अपने से सेल्फ स्टडी कर लें, मेंटोर होना ज़रूरत है। मेंटोर आपको बताता है एक्चुअल में कि क्या आपको पढ़ना है। देखिए आप पढ़ लेंगे, आप इंटेलिजेंट है बहुत, बट एक मेंटोर की ज़रूरत बहुत ज़्यादा हर चीज़ हर एक फील्ड में होती है। वैसे हमारे यहाँ पर भी है कि सेंट्रल फोर्सेज में अगर बड़े-बड़े सेंट्रल फोर्सेज देखो, central reserve police force CRPF में साढ़े तीन लाख लोग हैं पर कोई हेड नहीं है बहुत वर्षों से। वैसा ही CBI, central bureau of investigation, has been without a head since Feb three, ठीक है। वैसे बीएसएफ है, एनसीबी है। ये पूरा एडिटोरियल यही है कि एक आंसर राइटिंग एक हमारा इंसाइट देता है कि हर पर्टिकुलर चीज़ में, इवन जो सबसे इंटरनल सिक्योरिटी को देखते हैं, एक्सटर्नल सिक्योरिटी देखते हैं, उनमें हेड होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप सीबीआई का एग्जांपल दे सकते हैं कि सीबीआई में हेड ही नहीं है फेब थ्री से, राइट। उत्तराखंड के सीएम ने रिज़ाइन किया, मे बी अभी यहाँ पर दिया गया है कि कौन, धन सिंह रावत, मतलब कोई राजपूत ही बनेंगे क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंसी ज़्यादा है, ठीक है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। मुल्ला पेरियार एक डैम है 126 साल पुराना। डैम से रिलेटेड हमने बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं कि डैम सेफ्टी भारत में कितने ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मे बी आज का क्वेश्चन जो है डैम सेफ्टी से रिलेटेड हो, बट हमारा आज का क्वेश्चन ये है कि मुल्ला पेरियार जो डैम है 126 साल पुराना है, तो उसकी सेफ्टी से रिलेटेड भारत को पहले ही सोच लेना चाहिए, ठीक है। Orissa government road safety law strictly improve कर, अ, वो कर रही है स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट, और उनका डाटा ये कहता है कि इकतालीस परसेंट डेथ जो हुई है बिना हेलमेट के पहने हुई है। एक एक्सरसाइज दी गई है प्रीलिम्स में, डस्ट तिलक, तिल्क या डस्ट तिल्क जो सेकंड है वो इंडिया और उज़्बेकिस्तान के बीच में। आर्मी ये एक्सरसाइज है जिसमें हम काउंटर इंसर्जेंसी और काउंटर टेररिज्म स्किल्स को बूस्ट करेंगे, और वो with the help of technology. ये सबसे बड़ी बात है, इंडिया और उज़्बेकिस्तान के बीच में ये एक्सरसाइज है। The broad aim of exercise to C I N C T, मतलब टेररिज्म को कम करना है इन माउंटेनियस जो पहाड़ वाले रीजन होते हैं, रूरल अर्बन सिनारियोज में। Under United Nation mandate and army will share the experience lesson it has gained in Kashmir. तो हमारे सैनिकों को तो बहुत ऐसा एक्सपीरियंस है, तो उज़्बेकिस्तान को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। वैसे उज़्बेकिस्तान ने भी बहुत सारे सिविल वॉर्स दूसरी कंट्री के साथ वॉर लड़े हुए हैं, तो भारत को उन आर्मी का एक्सपीरियंस पता चलेगा। हमारे तो 1962 का वॉर है, 71 है, ठीक है, और हाल में ही बहुत सारे ऐसे हैं जिसमें हम टेक्नोलॉजी भी बहुत ज़्यादा अटैच करके ये एक्सरसाइज करवाते हैं। उज्बेकिस्तान हमारे लिए भारत के लिए इंपॉर्टेंट है, सिक्योरिटी के लिए, कनेक्टिविटी के लिए, सेंट्रल एशिया की। हमारी भारत की सबसे अच्छी उत्तराखंड की, खुद मैं उत्तराखंड से हूँ और उत्तराखंड की एक रेजिमेंट है कुमाऊँ रेजिमेंट, ठीक है, मैं कुमाऊँ से हूँ। तो यहाँ पर ये बटालियन 1962 का वॉर लड़ी भी हुई है और ये बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस देने वाली है उज्बेकिस्तान के आर्मी पर्सनल को, ठीक है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, अभी कस्टडी में जो टॉर्चर होते हैं, किसी को अरेस्ट कर लिया जाता है तो फिर उसके साथ जो टॉर्चर किए जाते हैं कस्टडी में, आ, बहुत सारे एक्टिविस्ट के साथ भी गए, तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने बोला कि हरियाणा पुलिस से कि आप रिपोर्ट दीजिए, ठीक है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन। तो एनएचआरसी मैं आपको बता देता हूँ, फिर उसके बाद आज का डिस्कशन ख़त्म करते हैं। वर्ल्ड लेवल पर क्या चल रहा है कि यार जो मिलिट्री ऑफिसर है म्यांमार में वो चेक कर रहे हैं सब लोगों को कि कोई प्रोटेस्ट तो नहीं कर रहा, क्योंकि मिलिट्री ने हथियार लिए है पूरी कंट्री, ठीक है, मिलिट्री कॉप हुआ था। अफगानिस्तान और अभी पीस टॉक चल रही है कि तालिबान सीज़ फायर ना करें वॉयलेट, ठीक है, ये चीज़ें हैं। Biden impose curbs on drone strike, drone strike में इम्पोज करने वाले हैं सैंक्शंस, और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है वर्ल्ड लेवल पर। अभी यहाँ पर ये बात की जा रही है, हम क्या हुआ है कि भारत सरकार किसी पर्टिकुलर किन्हीं कंट्रीज़ पर डिपेंडेंट है तेल के लिए। अभी ओपेक कंट्रीज़ क्या बोल रहे हैं, ओपेक प्लस कंट्री ये बोल रहे हैं कि हम ऑल ओवर अपना प्रोडक्शन कम कर देंगे, अपना प्रोडक्शन कम करेंगे। प्रोडक्शन कम होगा, आप सबको पता है, प्राइस बढ़ जाते हैं। तो अभी सरकार को ये कहना है कि सरकार ये कह रही है कि हमें दूसरी कंट्री पे भी जो भी ऑयल एक्सपोर्ट करती है उनसे हमें इंपोर्ट करना चाहिए, सिर्फ ओपेक प्लस कंट्री पर ही डिपेंड नहीं रहना चाहिए। तो ओपेक प्लस क्या है, एनएचसी क्या है, वो एक साथ अभी हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। दूसरी बात, आप सबको कभी-कभी कॉमर्शियल ओ टी पीज़ ऐसे चीज़ें आती हैं तो उसको रेगुलेट करने के लिए उसको अच्छे से, हालांकि कुछ टेम्प्रेरी सस्पेंड किया गया है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है बहुत सारे लोगों के साथ चीट भी हो जाता है ओ टी पी से रिलेटेड। तो इन सब का डील कौन करती है, telecom regulatory authority of India, TRAI, ठीक है। अब ट्राई क्या होता है, सपोज मान के चलो जियो के, जियो की टीवी आ रही है सपोज, या डिश टीवी है, टाटा स्काई आपने लगा है, आपको लगता है कि यार चैनल कम पैसे बहुत ज़्यादा लिए जा रहे हैं और दिखाया सिर्फ सास बहू वाला नाटक जाया जा रहा है, मतलब क्वालिटी कंटेंट नहीं है, ठीक है, क्वालिटी कंटेंट है पर पैसे चार्ज दिए जा रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो ये सब डिस्प्यूट हो गया, कंपनी के जियो और एयरटेल के बीच में डिस्प्यूट हो गया, ये सब कौन करता मॉनिटर, ट्राई, ठीक है। तीन चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं, फिर आज का डिस्कशन ख़त्म करते हैं, और कल भी थोड़ा सा लेट आएगा बट परसों से आपको डिस्कशन बहुत जल्दी मिलने वाला है क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो डिस्कस कर लेते हैं ट्राई को, telecom regulatory authority of India. TRAI establish हुआ था एक्ट ऑफ पार्लियामेंट 1977 में। ट्रांसपेरेंट पॉलिसी है जो कॉम्पिटिटिवनेस दिखाता है। ट्राई का एक डिस्प्यूट मैकेनिज्म है, telecom dispute settlement and appellate tribunal, ताकि जितने भी डिस्प्यूट्स हो वो सुलझा सके। डिस्प्यूट्स के किसके बीच में, कंज्यूमर के बीच में, कंपनी कंपनी के बीच में, ये सुलझाना, ठीक है। फिर उसके बाद है ओपेक कंट्रीज़। ओपेक कंट्रीज़ वो हैं ओपेक कंट्रीज़ तो मैं बता देता हूँ कौन कौन से हैं। ओपेक कंट्रीज़ देखो, पहले ओपेक क्या है बता देता हूँ। Organisation of the petroleum exporting countries, इस पर बहुत सारी कंट्रीज़ आती हैं और 1960s में बनाया था Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Venezuela. तो इनसे जो दूसरी कंट्रीज़ हैं जो भी दूसरे रिफाइन करती हैं पेट्रोल को, उनको तो मतलब नॉन ओपेक कंट्रीज़ को ही ओपेक प्लस कंट्रीज़ बोलते हैं। देखो मान के चलो दो ग्रुप हैं, एक कंट्री जो बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन करती है जनरली ओपेक है, जो ईरान, कुवैत, वेनेजुला, इन लोगों ने बनाया था। फिर जो नॉन ओपेक कंट्रीज़ हैं उसे ओपेक प्लस कहते हैं, मतलब वो रिफाइन करते हैं, एक्सपोर्ट तो करते हैं बट ओपेक वाले ग्रुप में नहीं है, ठीक है, तो उसे ओपेक प्लस है। ओपेक प्लस में कौन कौन से हैं? अजरबैजान, कजाकिस्तान, ब्रुनई, बहरीन, मलेशिया, ये सब ओपेक प्लस में है, ठीक है। बाकी यही है जो कंट्रीज़ हैं धीरे धीरे ज्वाइन होती हैं। इक्वाडोर ने अपनी मेंबरशिप सस्पेंड की थी, बाद में अपना फिर से वो ज्वाइन हुआ, फिर से उसने सस्पेंड करी, ठीक है। कतर ने भी अपनी मेंबरशिप टर्मिनेट की थी एक january 2019 को, ठीक है। ओपेक में अभी तेरह मेंबर कंट्रीज़ हैं। अगर किसी को पढ़ना है ऑफिशियल लिंक तो UPSC पेड ग्रुप डिस्कशन में आप डायरेक्ट इसको क्लिक करेंगे, प्रेजेंट मेंबरशिप के सभी नाम आपको आ जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने ओपेक प्लस भी बता दिया, जो ओपेक कंट्रीज़ हैं उसके अलावा जो नॉन ओपेक कंट्रीज़ हैं पर फिर भी एक्सपोर्ट करती हैं ऑयल्स का, तो उसे ओपेक प्लस कंट्रीज़ कहते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, ठीक है। आज का जो टेम्परेचर है वो 30 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। मेरी वॉइस में लग रहा होगा कि सराउंडिंग में थोड़ा सा टेरेस में आके यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इस बेसिस पर बहुत ज़्यादा गर्मी भी है, ओके, तो उसको अवॉइड करना। आज की इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.